जै शिरे किशना मित्रो जै मासम संकली कैसे हूँ आप आशा करता हूँ बहतर होंगे और काफी समय के बाद वीडियो आई है वीडियो ना आने का कारण ये ही था कि मैं काम में व्यस्त था और आज मैं आपके शमक्ष जो ये उपाई लेके आया हूँ ये उतिशक्ति शाली उपाई है इसके दुआरा आप अपने खोई होए प्यार को पा सकते हो ये आपका प्यार आपसे अनराज है तो इस उपाई का साहरा लेकर आप अपने समस्यों को दूर कर सकते हैं और किर्पया करके ध्यान दीजेगा तरंतर मंतर यंतर वश्रिकरन काले जादू की सही जानकारिक के लिए और ढोंगी पाखणडी लोगों से बचने के लिए किर्पया करके चैनल को सब्सक्राइब कर दीजेगा और किर्पया करके इस वीडियो को लाइक जरूर करिएगा और बैल आइकन को दवा दीजेगा तक कि आने वाली वीडियो की आपको नोटिविकेशन मिल सकेगे आज जो मैं आपके शमक्षी उपाय ले कहा हूँ यह बहुत ही शक्तिशाली है किरकागर के वीडियो को पूरा देखेगा उपाय को समझेगा उसके बाद याप उपाय का सहरा लिजेगा सब पर्थम मंतर सुने मंतर इस प्रकार है खारी सुपारी टाम नगरी राजा परजा खारी पियारी मंतर पड़ लगाऊं तो रहिया कलेजा लावे दोड जिवित चाटे पक ताली मोवे सेवे मसानिया सब्द की मारी ना लावे तो जय हनुमान की आन सब्द साचा पिंड क फूलो मंतर इश्वरो वाच्चा अब आप विदी वीदान सुनिये किस तरीके से आपको यह उपाय करना है आपको किसी भी शुब दिन पर यह उपाय आपको आरम करना है अपने शमक्ष आपको लालासन बिछाना है चमिले के तेल का दिपक जलाना है और भोग में आपको एक नार्यल, मिठाई, नीमभू और एक सुपारी रखनी है अपने शमक्ष और आपको इसी मंतर का रोजाना दो माला चाप करनी है यह आपको लगातार 21 दिनों तक करना है और यह आपका मंतर सिद्व हो जाएगा अंतिम दिन पर आपको एक माला से हवन करना है मंतर में अं प हर देखेंगे की तोस्य आंपको असर दिखना शुरू हो जाएगा वह इन फ्रही खान करें दो से तीन दिनने में आपको असर दिकना शुरू हो सब्सक्राइब लिखिसवारा पैसी को दो हो भी जिकिन रिखान रखेगा गलत मकसद कवच क्या वशक्ता होगी और अगली वीडियो में मैं आपके लिए वशिकन करने का और भी आसान उपाई आपके शमक्ष लेक्टियाओंगा तो अभी के लिए इतना ही चै श्रीकिष्णा चै मासम सहनकाली